So today we'll start with path attribute origin code. Okay. So path attribute origin code ये आपका छः नंबर का पाथ एट्रीब्यूट होता है। अगर एस पाथ लिस्ट तक आपका जितने मतलब आपके पास मल्टीपल पाथ्स या फिर multiple prefix sorry multiple neighbour आपका प्रीफिक्स के इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं अपने बीजीपी नेबर, और आपके बीजीपी टेबल में मल्टीपल पाथ अवेलेबल है, उसके बाद क्या हो रहा है कि एस पाथ लिस्ट तक चेक होने के बाद सिक्वेंशियली एक के बाद एक आपका चेक होगा। सबसे पहले आपका स्टार्ट होगा स्टार्ट होगा नेक्स्ट ऑफ रीचेबिलिटी से, फिर धीरे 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 एक के बाद एक करके आपका एस पाथ लिस्ट तक अगर सारे पैरामीटर आपका टाई बन गए, मतलब उनके हिसाब से सारा parameter AS path path list तक आपका कोई भी डिसीजन नहीं ले जा पाया, तो उसके बाद में आपका क्या होगा, आपके छः नंबर जो ओरिजिन कोड वाला पाथ एट्रीब्यूट है ना, ये आपका चेक किया जाएगा। तो ओरिजिन कोड के बारे में अगर हम बात करते हैं, हमारे पास तीन तरह का ओरिजिन कोड है। तो ओरिजिन कोड मतलब ये कोड आपका डिफाइन करता है या फिर एक मतलब ऐसा सिंबल ये डिफाइन करता है जिससे आपको पता चलता है कि ये जो नेटवर्क का इंफॉर्मेशन है ये कैसे ओरिजिनेट हुआ है, ठीक है। तो ये बताता है। अगर आपके पास एक ओरिजिन कोड आपके पास तीन है, एक आई करके अगर आपके पास ओरिजिन कोड दिख रहा है, तो इसका मतलब ये जो प्रीफिक्स है ना, ये आपका नेटवर्क कमांड के जरिए बीजीपी में एडवर्टाइज हुआ है। मतलब अगर आप नेटवर्क फिर उसके बाद नेटवर्क का इंफॉर्मेशन मास्क का वैल्यू अगर लगाओगे किसी डिवाइस के पास, अगर आप बीजीपी के अंदर एडवर्टाइज करा देते हो, तो उस केस में वो प्रीफिक्स का इंफॉर्मेशन आपके ओरिजिनेट ओरिजिन कोड किसके साथ आएगा, आई के साथ आएगा। तो आई आपका बताता है कि network is advertised in BGP by network command, ठीक है। तो अपने टोपोलॉजी के ऊपर अगर मैं चला जाता हूँ और यहाँ पे R2 के पास अगर हम जाते हैं तो एक बार यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो आप देखोगे यहाँ पे शो IP BGP अगर हम करते हैं तो 2.2.2.2 के लिए आपके पास ठीक है, इसको हमने ऑलरेडी एडवर्टाइज किया है, ठीक है। तो आपका जो ओरिजिन कोड होता है ना, ये आपका लास्ट में आता है। ये जो आई दिख रहा है या फिर आपका क्वेश्चन मार्क दिख रहा है ना, ये आपका एग्जैक्टली ओरिजिन कोड है। तो इसको एक बार हम खोल लेते हैं पूरा, शो IP BGP, उसके बाद जो भी प्रीफिक्स के बारे में इंफॉर्मेशन देखना है वो प्रीफिक्स हम ले लेते हैं और इसकी पूरी इंफॉर्मेशन हम चेक करते हैं। तो अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे आपको एक ओरिजिन आईजीपी करके आपको दिखा रहा है, ठीक है। तो ये प्रीफिक्स एक्चुअली आपका क्या हुआ है, यहाँ पे इसी डिवाइस के ऊपर आपका इंजेक्ट हुआ है। तो यहाँ पे आई का आपका ओरिजिन कोड इसमें नहीं दिखा रहा है, लेकिन अगर आप चेक करोगे यहाँ पे ये आपका ओरिजिन कोड आपको आई दिखा रहा है, ठीक है। आई का मतलब आपका यही है कि ये जो कमांड है ना, या फिर ये जो नेटवर्क का इन्फॉर्मेशन है, ये बीजीपी टेबल में कैसे आया है, एक्चुअली किसी राउटर के ऊपर किसी ने, या फिर आप खुद जिस राउटर के ऊपर चेक कर रहे हो उसी राउटर के ऊपर आपका नेटवर्क कमांड से एडवर्टाइज हुआ है। अगर मैं यहाँ पे शो रन सेक्शन राउटर बीजीपी अगर कर लेता हूँ तो बीजीपी के Configuration के अंदर आपको दिखेगा कि ये जो कोड है ना, ये, ये जो नेटवर्क है 2.2.2.2, ये आपका नेटवर्क कमांड के साथ बीजीपी के अंदर एडवर्टाइज हुआ है। तो कोई भी नेटवर्क अगर बीजीपी के अंदर किसी भी डिवाइस के बीजीपी के अंदर अगर क्या होगा कि नेटवर्क कमांड के साथ अगर एडवर्टाइज हो जाता है तो उस केस में उसके ओरिजिन कोड आपको क्या देखने को मिलेगा, आपका आई देखने को मिलेगा। आई का मतलब आपका होता है इंजेक्टेड, आप ऐसा भी समझ सकते हो, या फिर इसका मतलब आपका बेसिकली आईजीपी होता है।
सर आपका मतलब इंजेक्टेड है।
एक सेकंड, हाँ नहीं नहीं, आई का मतलब आपका ये हुआ है कि ये जो नेटवर्क का इन्फॉर्मेशन है ये बीजीपी नेटवर्क मतलब बीजीपी प्रोसेस के अंदर आपका क्या हुआ है, नेटवर्क कमांड के साथ आपका इंजेक्ट हुआ है। लेकिन इसका मतलब अगर आप देखोगे तो इसका मतलब ये होता है आईजीपी,
ओके ओके, उधर से ओरिजिनेट हुआ, उधर वो रूटर और वो उससे ओरिजिनेट हुआ ट्रैफिक, वही है ना?
ठीक है। Sorry I didn't get you.
मतलब आई का मतलब है वो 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 रूटर से वो ट्रैफिक ओरिजिनेट हुआ, मतलब there the BGP commands were issued, the traffic was originating from there.
ठीक है, हाँ, इसका मतलब आपका यही है कि बीजीपी प्रोसेस के अंदर आपने डायरेक्ट क्या किया है, उस नेटवर्क को आपने एडवर्टाइज किया है। अब देखो मैंने आपको बताया था ना बीजीपी में आप नेटवर्क कैसे एडवर्टाइज कर सकते हो, आपके पास दो रास्ते हैं। एक आपके पास है बीजीपी के अंदर डायरेक्ट आप एडवर्टाइज कर सकते हो, डायरेक्ट एडवर्टाइज आप कैसे करोगे, आप नेटवर्क कमांड चला के करोगे। और एक आपके पास है दूसरे प्रोटोकॉल से अगर इन्फॉर्मेशन आपके पास कुछ पड़ा है आप क्या कर सकते हो, रिडिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो, ठीक है। तो आई का मतलब आपका यही है कि बीजीपी के अंदर हो सकता है आपके राउटर पे या फिर आपके नेबर के पास, किसी के भी पास हो सकता है क्या हुआ है, ये इन्फॉर्मेशन नेटवर्क का आपका नेटवर्क कमांड के साथ बीजीपी प्रोसेस के अंदर एडवर्टाइज किया गया है, ठीक है।
समझ गया।
तो उसके बाद अगर हम देखते हैं तो हमारे पास और भी कुछ होते हैं, जैसे आपके पास एक ई होता है, बेसिकली आपको ये देखने को नहीं मिलता है। ई का मतलब आपका ये होता है ईजीपी, ठीक है। तो इसका बेसिकली यूज कहाँ पर है ये भी मुझे एग्जैक्टली क्लियर पता नहीं, अभी तक भी हमने अभी तक जितने भी मैंने इंप्लीमेंट वगैरह भी किए उसके ऊपर भी मैंने कभी ई वाला कोड के साथ किसी को नहीं देखा, ठीक है। इसका एग्जैक्टली इसका इन्फॉर्मेशन जो होता है मैं भी थोड़ा थोड़ा भूल रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको बताऊंगा लेटर, ठीक है। और एक आपके पास ऑप्शन होता है क्वेश्चन मार्क, बेसिकली आपको ये और ये देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन मार्क का मतलब आपका क्या है, रिडिस्ट्रीब्यूटेड इन बीजीपी, ठीक है। तो क्वेश्चन मार्क मतलब किसी भी नेटवर्क को अगर आप क्या करोगे, रिडिस्ट्रीब्यूट कर दोगे बीजीपी के अंदर, तो ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसे दिखेगा, आपको क्वेश्चन मार्क के साथ ये ओरिजिन कोड आपको दिखेगा। तो यहाँ पे अगर मैं शो आईपी बीजीपी कराता हूँ ना, तो आप यहाँ पे देखना ये जो प्रीफिक्स इन्फॉर्मेशन है ना टेन का नेटवर्क वगैरह, इनके ओरिजिन कोड अगर आप लास्ट में देखोगे तो आपको क्वेश्चन मार्क दिखाई दे रहा है। क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि एक राउटर था इसमें, इस राउटर के पास हमने जाके क्या किया था, बीजीपी के अंदर ये इन्फॉर्मेशन को हमने रिडिस्ट्रीब्यूट किया था।
ठीक है, ये थोड़ा टाइम लेगा, यहाँ पे स्लो हो रहा है। ठीक है, तो अगर किसी प्रीफिक्स को किसी भी नेबर के पास या फिर बीजीपी प्रोसेस के अंदर कोई भी डिवाइस अगर क्या करता है, एक बीजीपी नेबर भी आपका क्या करता है, अगर रीडिस्ट्रीब्यूट कर लेता है किसी दूसरे प्रोटोकॉल से किसी नेटवर्क की इंफॉर्मेशन, तो आपको हमेशा ये किसके साथ दिखेगा, आपको क्वेश्चन मार्क के साथ दिखेगा। और इसमें एक रूल है कि ये तो आपको पता चला कि कोड आपको कैसे दिखता है, किस कोड वाले को आप कैसे पहचानोगे, मतलब नेटवर्क का पहचान आपको कैसे मिलेगा, कौन ओरिजिनेट किया है इसके इंफॉर्मेशन। लेकिन इसमें एक रूल है कि हमेशा अगर आपके पास एक प्रीफिक्स के इंफॉर्मेशन दो तरह से अवेलेबल है, मतलब कैसे, आ, मतलब आई वाला भी इंफॉर्मेशन के साथ आ रहा है और उसके साथ साथ आपके पास अगर क्वेश्चन मार्क के साथ भी आ रहा है, किस सिनेरियो में आपके पास हो सकता है। आप देखो, ये मान लो आपके पास एक राउटर वन है, ये राउटर टू है, ये राउटर थ्री है, और इनके पास जो इन्फॉर्मेशन है ना, एक एक मान लो कोई एक नेटवर्क आपका दोनों के साथ कनेक्टेड था, एक्स नेटवर्क, और इस एक्स नेटवर्क को इसने क्या किया, रीडिस्ट्रीब्यूट कर दी, कोई दूसरे प्रोटोकॉल के साथ था या फिर रीडिस्ट्रीब्यूट स्टैटिक या फिर कनेक्टेड कुछ भी करके इसने क्या किया, बीजीपी के अंदर रीडिस्ट्रीब्यूट कर दी, और इसने क्या किया, नेटवर्क कमांड चला के भेजा। ठीक है, तो यहाँ से इसके इन्फॉर्मेशन जब आएगा तो उसमें आपको दिखेगा कि ये जो इन्फॉर्मेशन है क्वेश्चन मार्क के साथ आपको दिखेगा, क्योंकि ये रीडिस्ट्रीब्यूट हुआ है। और यहाँ से जब ये इन्फॉर्मेशन आएगा ना तो ये आपको दिखेगा आई कोड के साथ, ओरिजिन कोड आई के साथ ये दिखेगा। तो इसमें एक रूल है, I will always prefer over question mark, ठीक है, और I is always prefer over question mark. ठीक है, तो इसका मतलब यही है कि अगर आपको सेम प्रीफिक्स का इंफॉर्मेशन क्वेश्चन मार्क के साथ भी मिल रहा है और आई ओरिजिन कोड के साथ भी मिल रहा है, तो उस केस में आई वाला जो प्रीफिक्स है ना वो आपका बेस्ट प्रीफर किया जाता है। ठीक है, तो इसके लिए अगर हम एक प्रैक्टिकल टेस्ट करने की कोशिश करेंगे तो हम एक काम करेंगे, यहाँ पे जो आपके पास टेन का इन्फॉर्मेशन आ रहे हैं ना राउटर वन के पास, आप देखो कि राउटर टू के पास हम चेक कर रहे थे ना, ठीक है, राउटर टू या फिर राउटर वन किसी के भी पास हम चेक कर सकते हैं। तो राउटर वन में आप देखो शो I P BGP अगर हम यहाँ पे करते हैं तो आपको ये दिख रहा है टेन के इन्फॉर्मेशन आपको राउटर टू और राउटर किस में से थ्री में से आपको दोनों के तरफ से आपको ओरिजिन कोड क्वेश्चन मार्क के साथ दिखाई दे रहा है। तो इसमें सबसे पहले हमें एएस पाथ वाला रिमूव करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि एएस पाथ वाला जो पाथ एट्रीब्यूट होता है ना, ये सबसे ओरिजिन कोड से पहले आ जाता है। ठीक है, तो इसलिए क्या होगा, आपके जब डिसीजन लिए जाएंगे लिए जाएंगे ये क्या किया जाएंगे, आपका आपका ओरिजिन कोड के हिसाब से जो आपका बेस्ट बनेगा, ये वाला पाथ आपका बेस्ट बनेगा, उसी को सिलेक्ट कर लिया जाएगा। और ओरिजिन को सॉरी एएस पाथ वाला जो लिस्ट होता है ना, उसी के अकॉर्डिंग आपका क्या किया जाएगा, बेस्ट पाथ आपका चूज हो जाएगा। और उसके बाद ओरिजिन कोड तक आपका चेक करने के लिए आपके डिवाइस जाएगा नहीं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि आपके पास जो AS path list sorry path attributes आपके पास होते हैं ना, वो सिक्वेंशियली वन बाय वन आपका चेक किया जाता है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, जहां पे भी आपका ये इन्फॉर्मेशन लगा है राउट मैप के हिसाब से हमने लगाया राउट मैप यूज करके या कुछ भी करके, तो उसको हम क्या करेंगे एग्जैक्टली हटा देंगे। तो ये वाले राउटर के ऊपर अगर हम आएंगे तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा था कि रिडिस्ट्रीब्यूट आपका जो हुआ था।
ठीक है, तो ये वाले राउटर के ऊपर हमने एक राउट मैप लगा के रखा है R2 करके। तो हम आगे भी जो भी मॉडिफिकेशन वगैरह करेंगे उसी राउट मैप के ऊपर ही हम करेंगे, लेकिन अभी के लिए अगर हम यहाँ पे करते हैं do show route map, अगर हम यहाँ पे कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि R2 के अंदर हमने बहुत सारे पैरामीटर सेट करके रखा है। तो हम एक काम करेंगे, नो राउट मैप R2 कर देंगे, क्योंकि हमें नया Configuration करना है, कोई कंफ्यूजन भी नहीं होना है। और एक राउट मैप भी हमने बनाया R3 करके, इसे भी हम हटा देते हैं। और बीजीपी Configuration के अंदर जो कमांड हमने चला के रखा है ना, इसको रहने देते हैं। ठीक है, R2 जो हमने लगाया, हमें याद है कि R2 वाला जो राउट मैप हमने लगाया, ये राउट मैप हमने R2 के तरफ लगाया और R3 के तरफ लगाया। ठीक है, आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं हटा भी देता हूँ। बस बीजीपी प्रोसेस के अंदर मेरे को इसे नो करना है। और एक हमारे पास बचा है ये वाला। ठीक है, तो सारे Configuration हमने क्लियर कर दिए। उसके बाद एक सॉफ्ट रीसेट कर देते हैं, do clear IP BGP star soft, तो आपके अपडेट भी रिफ्रेश हो जाएंगे। और अभी के लिए अगर हम R1 के पास जाएंगे तो हमारे पास इंफॉर्मेशन जो बाय डिफॉल्ट आना चाहिए था वही इंफॉर्मेशन हमारे पास आना चाहिए और आ भी रहा है। तो अभी के लिए हम क्या करेंगे, ये जो पाथ एट्रीब्यूट हमारे पास है दोनों ओरिजिन कोड और ये इसके साथ है आपके पास, ठीक है, ओरिजिन, हाँ ओरिजिन कोड के साथ है, उसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे अभी पाथ डिसीजन लेने के लिए कोशिश करेंगे। तो ओरिजिन कोड के साथ अगर हम डिसीजन लेना चाहते हैं तो एक काम हम कर सकते हैं, किसी एक राउटर के ऊपर हम एक स्टैटिक रूट कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। कौन सी नेटवर्क के लिए, हम इसी नेटवर्क के लिए अभी के लिए चेंज करेंगे, जो भी करेंगे टेन के नेटवर्क के लिए। तो हम क्या कर सकते हैं, एक स्टैटिक रूट कॉन्फ़िगर कर सकते हैं आर थ्री के तरफ से, और उस स्टैटिक रूट को हम क्या कर सकते हैं, बीजीपी में एडवर्टाइज करा सकते हैं। ठीक है, रीडिस्ट्रीब्यूट करा सकते हैं रीडिस्ट्रीब्यूट स्टैटिक के साथ। तो उससे क्या होगा, आपके जो इन्फॉर्मेशन है ना वो बीजीपी के अंदर क्वेश्चन मार्क के साथ आ जाएगा। या फिर हम क्या कर सकते हैं, एक स्टैटिक रूट कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, राउटिंग टेबल में वो इन्फॉर्मेशन आ जाएगा, फिर हम क्या करेंगे नेटवर्क कमांड के साथ उसे एडवर्टाइज करा देंगे। तो यहाँ पे अगर आप सोचोगे ये बीजीपी के अंदर नहीं आता है, फिर मैं आपको बता रहा हूँ कि ये स्टैटिक रूट हमें कॉन्फ़िगर करने की क्या जरूरत है। आप सोचोगे कि ये नेटवर्क का इन्फॉर्मेशन है ना, अगर मैं आर थ्री के पास चला जाता हूँ या फिर are to के पास, ये नेटवर्क का इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी बीजीपी की तरफ से आ रहा है। ठीक है, फिर भी स्टैटिक रूट कॉन्फ़िगर करने की क्या जरूरत है। अगर मैं यहाँ पे करता हूँ शो आईपी राउट, तो यहाँ पे आपको टेन का भी नेटवर्क का इन्फॉर्मेशन आपको दिख जाएगा। लेकिन ये जो इन्फॉर्मेशन आपके पास आ रहा है ना, ये इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ से दिख रहा है, आपको बीजीपी से ये इन्फॉर्मेशन आपके पास आ रहा है। लेकिन जब हम नेटवर्क कमांड से इसे कॉन्फ़िगर करेंगे ना, तो नेटवर्क कमांड से कॉन्फ़िगर करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, वो एग्जैक्ट नेटवर्क हमारे पास राउटिंग टेबल में अवेलेबल होना चाहिए। तो हम एक बार कोशिश कर लेते हैं कि डायरेक्ट बीजीपी के अंदर हम जाएंगे और इसको नेटवर्क कमांड के साथ एडवर्टाइज करने की कोशिश करेंगे। उससे पहले एक बार मैं वेरीफाई आपको करा देता हूँ।
ये सारे इंफॉर्मेशन आपको ओरिजिन कोड क्वेश्चन मार्क के साथ दिख रहा है, ठीक है। तो R2 के पास मैं काम करता हूँ, थाउजेंड के अंदर चला जाता हूँ और नेटवर्क जो आपके पास है ना ten dot zero dot zero dot zero dot zero और मास्क वैल्यू two five five two five five two five five dot zero slash twenty four का है ना। Do clear I P B G P star soft. मैंने बस यही किया कि नेटवर्क कमांड के साथ उसके इन्फॉर्मेशन जब मैं इस राउटर के ऊपर भी देख रहा था तो ये बीजीपी से मेरे को क्वेश्चन मार्क के साथ आ रहा था, क्योंकि कस्टमर 11 ने उसे रिडिस्ट्रीब्यूट किया है OSPF टू बीजीपी, इसलिए हमें ये ओरिजिन कोड क्वेश्चन मार्क के साथ दिख रहा है। लेकिन मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि R2 के पास ये इन्फॉर्मेशन का जब R1 को दिया जाए तब क्या किया जाए, ये इन्फॉर्मेशन आपके किसके हिसाब से आए, आपको आई कोड के साथ आना चाहिए, ताकि हम R1 के ऊपर थोड़ा देख सकते हैं। तो R1 के ऊपर अगर मैं चला जाता हूँ और शो I P BGP अगर मैं यहाँ पे R1 के ऊपर करा लेता हूँ तो आपको दिखेगा दोनों के दोनों इन्फॉर्मेशन आपको आ, मतलब क्वेश्चन मार्क के साथ अभी भी आ रहा है, ठीक है। तो मैं एक काम करूँगा, R2 के ऊपर चला जाऊंगा और एक राउट कॉन्फ़िगर करूंगा, IP route ten dot zero dot और नेक्स्ट अप लगा लूंगा ये वाला IP one zero two dot zero dot zero dot one, ठीक है। अभी ये इंफॉर्मेशन आ जाना चाहिए, ठीक है। अभी ये नेटवर्क के इंफॉर्मेशन अगर आप देखोगे ना, ये आपको क्वेश्चन मार्क के साथ नहीं, आपको आई कोड के साथ दिखा रहा था, ठीक है। तो यही कंफ्यूजन बस मैं आपका क्लियर करने के लिए चाह रहा था कि आप देखो जब भी आप नेटवर्क कमांड के साथ कोई भी नेटवर्क एडवर्टाइज करने के लिए चाहते हो ना, तो उस केस में उस नेटवर्क का एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आपकी राउटिंग टेबल में होना चाहिए। अगर आपके राउटिंग टेबल में नहीं है वो इन्फॉर्मेशन तो फिर वो नेटवर्क आपके कभी भी बीजीपी टेबल में वो इन्फॉर्मेशन नहीं आएगा। तो पहले बार जब हमने चेक किया था सेम इन्फॉर्मेशन आपके राउटिंग टेबल में ऑलरेडी पड़ा था, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन आपके रिसीव हुए थे बीजीपी से, और बीजीपी से जो इन्फॉर्मेशन आपको अपने जो आपका एक्सटर्नल नेबर वगैरह कोई भी आपको दे रहा है ना, वो ऑलरेडी आपके बीजीपी टेबल में पड़ा है, और उसी को वो इन्फॉर्मेशन आपके बीजीपी टेबल में आ रहा है, फिर उसके बाद आपके राउटिंग टेबल में जा रहा है। आप थोड़ा फ्लो समझने की कोशिश करो। यहाँ पे देखो क्या होता है, ये आपका एक नेबर था, ये R2 आपके एक नेबर था, तो ये आपके पास एक X का नेटवर्क था। तो R1 ने ये X का इंफॉर्मेशन किसको दिया, R2 को दिया। तो बीजीपी में जब भी आपके पास कोई अपडेट आता है ना, एक नेबर आपको कोई नेटवर्क का इंफॉर्मेशन देता है, कोई अपडेट आपको भेज देता है, तो सबसे पहले आपका बीजीपी टेबल अपडेट किया जाता है।
ठीक है, इस एक्स के इंफॉर्मेशन सबसे पहले आपके बीजीपी टेबल में आएगा। फिर ये इंफॉर्मेशन बीजीपी टेबल से आपका अगर वैलिड एंड बेस्ट दोनों अगर आपका होता है तो उस केस में ये आएगा किसमें, आपके राउटिंग टेबल में, और राउटिंग टेबल में आपके इंफॉर्मेशन बीजीपी से रिसीव हुआ है ये आपको दिखाता है। तो आप जब यहाँ पे नेटवर्क कमांड चलाने के हम जा रहे थे ना, तो ऑलरेडी इस केस में आपके राउटिंग टेबल में इंफॉर्मेशन अवेलेबल था। तो आप क्या कोशिश कर रहे हो कि नेटवर्क कमांड चलाने के मतलब सेम एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन हम राउटिंग टेबल से बीजीपी टेबल को मूव कराएंगे, लेकिन जो इंफॉर्मेशन आपके राउटिंग टेबल में आ रहा है कहां से, बीजीपी टेबल से आ रहा है, तो उससे फिर से बीजीपी टेबल में मूव करने की क्या जरूरत है, नहीं है ना। तो इसलिए पहले आपके पास वो रिफ्लेक्ट मतलब रिफ्लेक्ट आपको नहीं दिखा रहा था जब हम नेटवर्क कमांड चलाए थे। फिर बाद में मैंने क्या किया, राउटिंग टेबल में एक अलग सा एंट्री बनाया, स्टैटिक एंट्री की एक्स का इंफॉर्मेशन आपका स्टैटिकली एंट्री मैंने करा दी। तो उसके बाद क्या हुआ, ये जो स्टैटिक एंट्री है ये आपके बीजीपी टेबल में नहीं था, तो इसलिए जब मैंने नेटवर्क कमांड चलाया एक्स के साथ और ये स्टैटिक एंट्री के लिए जब मैंने ये नेटवर्क के इंफॉर्मेशन जब चला दी तो ये आपके बीजीपी टेबल में आ गया। पहले वाला जो आपके नेबर आपको दे रहा था वो आपका क्वेश्चन मार्क से था, और आपने जब नेटवर्क कमांड चलाया वो आपका आई कोड के साथ आपके पास ओरिजिन कोड आई के साथ आ गया। ठीक है, अभी के लिए अगर हम आर वन के पास जाएंगे तो आर वन के पास मैं एक बार शो आईपी बीजीपी करता हूँ। सबसे पहले जब इंफॉर्मेशन आपके पास था दोनों के तरफ से आपके पास ओरिजिन कोड क्वेश्चन मार्क के साथ आ रहा था। अभी के लिए अगर हम देखेंगे तो आई का इंफॉर्मेशन आप देख लो, इसके साथ आ रहा है ओरिजिन कोड आई, किसके तरफ से, राउटर नंबर टू के तरफ से, क्योंकि राउटर नंबर टू पे हमने क्या किया है, हमने वो वाला कमांड चला ली जो नेटवर्क कमांड वाला कमांड चला ली, इसलिए तो ये आपका क्या हुआ, आपका बेस्ट बन गया। तो ओरिजिन कोड आई के साथ जो भी प्रीफिक्स आपके पास बीजीपी टेबल में पड़ा है वो आपका हमेशा क्या होगा, अगर दूसरा प्रीफिक्स या फिर दूसरे पाथ उसके लिए आपका क्वेश्चन मार्क के साथ पड़ा है तो आई हमेशा आपका बेस्ट बनता है। ये ये एक तरीका है मैंने जो चलाया था, ये बस दिखाने के लिए आपको मैंने चलाया, लेकिन ओरिजिनली आप अगर चा, चाहोगे करने के लिए तो इसको कभी भी मत करना। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, नो आईपी राउट में करा दूंगा, do show run section IP route. ये बहुत टाइम ले रहा है, एक काम करना पड़ेगा, एक डिवाइस का रैम जो है ना नेक्स्ट क्लास को मैं ज़्यादा करा दूंगा, जिसमें हम ज़्यादा ये वाला कमांड चलाएंगे। क्लियर हो रहा है ना, ये जो मैंने परफॉर्म किया राउटर टू के ऊपर, ये आपको समझ में आया ना मैंने क्या किया एग्जैक्टली?
Yes sir.
ठीक है, ये राउट को अगर मैं हटा देता हूँ तो फिर नेटवर्क कमांड का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। Do clear IP BGP star soft, ठीक है, अभी क्वेश्चन मार्क के साथ आपका आ गया। ठीक है, तो हम इसको परफॉर्म करने के लिए और एक चीज़ कर सकते हैं। हम कहाँ पे जाएंगे, कस्टमर 11 पे जाएंगे और R2 के तरफ जब ये देगा ना इन्फॉर्मेशन तो उसके साथ हम क्या करेंगे, क्वेश्चन मार्क लगाएंगे, और R3 के तरफ ये जब दे देगा तो उसके साथ हम क्या करेंगे, आई लगाएंगे। तो ये तो आपका बाय डिफॉल्ट बिहेवियर था। अगर आप नेटवर्क कमांड के साथ एडवर्टाइज करोगे तो ओरिजिन कोड आई के साथ आएगा, अगर आप रिडिस्ट्रीब्यूट करते हो तो फिर क्वेश्चन मार्क के साथ आएगा। ये आपका बाय डिफॉल्ट बिहेवियर है। लेकिन हम जब अपने नेबर को कुछ भी इंफॉर्मेशन एडवर्टाइज कर रहे हैं ना, तो उसमें भी हम क्या कर सकते हैं, राउट मैप लगा के हम ओरिजिन कोड को भी चेंज करके दे सकते हैं। तो वही अभी हम क्या करेंगे, परफॉर्म करने के लिए जाएंगे। तो उसके लिए मैं एक काम कर सकता हूँ, कस्टमर 11 के पास जाके यहाँ से मैं क्या करूँगा, क्वेश्चन मार्क यहाँ से जाके मैं आई के साथ दे सकता हूँ, या फिर राउटर 3 के पास जाके जब मैं R1 के तरफ दे दूंगा ना इन्फॉर्मेशन, तो उसमें मैं क्या कर सकता हूँ, मैं आई कोड लगा के दे सकता हूँ, या फिर R2 के पास जब मैं इन्फॉर्मेशन आगे भेजूंगा R1 के तरफ, आई कोड वगैरह मैं चेंज कर सकता हूँ। तो इसलिए हम क्या करेंगे, मैं एक काम करता हूँ, मैं राउटर 3 के पास पहले चला जाता हूँ, एक बार यहाँ से वेरीफाई कर लेते हैं। ठीक है, सब कुछ सही है। राउटर 3 के पास मैं जाऊँगा और यहाँ से मैं क्या करूँगा, जब R1 के तरफ हम एडवर्टाइज कराएंगे 10 के नेटवर्क को, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ओरिजिन कोड क्या करेंगे, हम आई लगा के भेजेंगे, ताकि अभी के लिए कौन सा आपका बेस्ट है, अगर आप R1 के पास जाओगे तो 2 आपका बेस्ट बन रहा है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ये वाला जो 3 वाला है ना, इसको हम बेस्ट बनाएंगे। तो राउटर 3 के पास जाके मैं क्या करूंगा, जब भी R1 के पास एडवर्टाइज कराऊंगा 10 का नेटवर्क, उसके साथ मैं क्या करूंगा, एक ओरिजिन कोड जो है मैं लगा के भेजूंगा। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इंटरेस्टिंग ट्रैफिक मैच कराना पड़ेगा बाय यूजिंग एक्सेस लिस्ट और बाय यूजिंग प्रीफिक्स लिस्ट। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, मैं प्रीफिक्स लिस्ट ले लूंगा, आईपी प्रीफिक्स लिस्ट। फिर उसके बाद मैं नेटवर्क का इन्फॉर्मेशन एक नाम इसके लिए ले लेता हूँ। तो हम 10 के नेटवर्क के लिए लेंगे, तो फिर मैं उसका नेटवर्क 10 मैं इसका नाम ले लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे, मैच कराएंगे ट्रैफिक, तो परमिट स्टेटमेंट हमें चलाने की जरूरत है 10.0.0.0/24। तो एग्जैक्टली इसी को हमें मैच कराना है, तो इसी को ही मैं मैच करा रहा हूँ, कोई लेस देन या ग्रेटर देन के मैं कोई चीज यूज नहीं कर रहा हूँ। फिर उसके बाद ये आपका इंटरेस्टिंग ट्रैफिक मैच का स्टेप कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपके पास नेक्स्ट स्टेप होता है क्या, कि आप एट्रीब्यूट सेट करो, किसको यूज करके, राउट मैप को यूज करके। तो मैं क्या करूंगा, राउट मैप, और इसके लिए नाम दूंगा मैं R1 के तरफ जो जाएगा तो मैं क्या करूंगा, ठीक है, या फिर मैं इसके एक नाम दे देता हूं टू आर वन, ठीक है, या फिर हम सिर्फ इजीली ले लेते हैं R1। और उसके बाद आपको पता है पहले स्टेटमेंट आपका परमिट 10 के साथ आपका स्टार्ट होता है। इसमें मैं क्या करूंगा, इस प्रीफिक्स लिस्ट को सबसे पहले मैच कराऊंगा।
जो ट्रैफिक है जिसके लिए मैं सेट करना चाहता हूँ उस ट्रैफिक को मैंने मैच करके रखा है, उस प्रीफिक्स लिस्ट को मैं यहाँ पे कर लेता हूँ मैच, मैच आईपी एड्रेस, उसके बाद प्रीफिक्स, फिर प्रीफिक्स लिस्ट का नेम। तो प्रीफिक्स लिस्ट का नाम हमने क्या दिया है, नेट टेन करके हमने दिया है, तो एग्जैक्टली नाम मैंने दे दी। तो ये राउट मैप के अंदर ट्रैफिक को हमने मैच करा दी। फिर उसके बाद हमें सेट एट्रीब्यूट सेट करना पड़ेगा, तो सेट, उसके बाद हमें क्या सेट करना है, हमें सेट करना है ओरिजिन कोड। तो उसके लिए हमें कमांड चलाना पड़ेगा सेट ओरिजिन। उसके बाद अगर आप क्वेश्चन मार्क लगाओगे तो आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक आपके पास आ रहा है आईजीपी जो कि आपका आई कोड होता है, और एक आपके पास होता है इनकम्प्लीट। इनकम्प्लीट मतलब आपके पास क्या है, क्वेश्चन मार्क जो होता है ना, उस कोड को हम क्या बोलते हैं, इनकम्प्लीट। ठीक है, आईजीपी मतलब आपका आई कोड, इनकम्प्लीट मतलब आपका क्वेश्चन मार्क। तो यहां से बाय डिफॉल्ट दोनों की तरफ से आपका कोड जा रहा है इनकम्प्लीट, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, आईजीपी सेट कर लेंगे। ठीक है, मैंने आईजीपी सेट कर ली। कौन से प्रीफिक्स के लिए, बस ten dot zero dot zero slash twenty four के लिए। आप चाहो तो कमांड को नोट कर सकते हो। फिर हम क्या करेंगे, राउटर बीजीपी प्रोसेस के अंदर हम चले जाएंगे और अपने नेबर के तरफ हम डिफाइन कर लेंगे। तो मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं जब यहाँ से रिसीव कर रहा हूँ ना, तो इन के डायरेक्शन में इस नेबर से मेरे पास जो अपडेट आएगा उसके लिए मैं सेट कर सकता हूँ ये राउट मैप को, या फिर तो उससे सेट करूंगा तो क्या होगा, मेरा खुद का राउटर थ्री का खुद का भी जो है ओरिजिन कोड वो भी चेंज हो जाएगा, उसके साथ ये आगे भी दे देगा आई के साथ आर वन के तरफ। ठीक है, या फिर मैं एक काम करूंगा, आर वन के तरफ जब मैं एडवर्टाइज सॉरी आर वन के तरफ जब मैं क्या करूंगा, अपने नेबर के तरफ मैं वो राउट मैप को आउट डायरेक्शन में भी लगा सकता हूं, ताकि आर थ्री से जब आर वन के तरफ कोई भी अपडेट आगे जाएगा तो उसके ऊपर आपका ओरिजिन कोड का ऊपर जो भी हमने सेट किया है वो रिफ्लेक्ट होकर आगे जाएगा। उससे क्या होगा, आर थ्री के राउटिंग टेबल में या फिर बीजीपी टेबल में कोई चेंजेस नहीं आएगा, बस आर वन के राउटिंग सॉरी बीजीपी टेबल में आपका चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो मैं एक काम करूंगा, मैं बस आर वन की तरफ लगाऊंगा नेबर आपका I P है thirteen dot zero dot zero dot one, मैं क्या करूंगा राउट मैप, और हमने आर आर वन लगाया है और आउट डायरेक्शन में मैंने लगा लिया। क्या बता रहा है, specify remote AS for peer group thirty, okay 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 sorry, हमने जो आईपी एड्रेस सेट किया है ना, वो आईपी एड्रेस नेबर के लिए हमने डिफाइन करके ऑलरेडी रखा है आर वन के लूप बैक आईपी एड्रेस। और कोई नया आईपी एड्रेस के लिए अगर हम यहाँ पे Configuration करने की कोशिश कर रहे हैं ना कुछ भी चेंज, तो ये बता रहा है specify remote autonomous system number और peer group first command first. तो ये बता रहा है ये जो आईपी है आप एंटर कर रहे हो ये एक नया नेबर का आईपी है, इसके लिए आपने ना तो कोई रिमोट एएस डिफाइन करके रखा है या फिर इसे कोई पीयर ग्रुप का मेंबर बना के रखा है। तो आप पहले वो काम करो कि आप पीयर ग्रुप या फिर रिमोट एएस उसे डिफाइन करो। ठीक है, तो ये गलत आईपी हमने दिया था इसलिए ये बता रहा था, तो हम अभी सही आईपी दे दिए, राउट मैप आर वन, उसके बाद मैंने आउट लगा दी। एक बार सॉफ्ट रीसेट कर लेते हैं।
मैंने एक मैसेज के बारे में आपको बताया था, बीजीपी में एक नोटिफिकेशन मैसेज आता है। ये जो सॉफ्ट रीसेट हम जब चालू करते हैं ना, ये कमांड ये क्या करता है, आर थ्री भी एक नोटिफिकेशन मैसेज अपने नेबर की तरफ दे देता है। तो अभी अगर हम जाके आर वन के पास सौ I P BGP कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देखो जो आर थ्री के तरफ से इंफॉर्मेशन आया है ना, वो इन्फॉर्मेशन आपको ओरिजिन कोड किसके साथ आ रहा है, आई के साथ आ रहा है। और बाकी प्रीफिक्स के लिए आप देख लेना कि आपको आर थ्री से कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि आर थ्री के ऊपर जो हमने राउट मैप चलाया ना, वो राउट मैप बस हमने क्या किया, एक ही स्टेटमेंट उसमें डाला है और बाकी सब किसी को भी हमने मैच नहीं किया। एक स्टेटमेंट जो हमने डाला है वो ten dot zero slash twenty four के लिए हमने बस लगाया, इसी को बस हमने मैच किया और बाकी कोई भी प्रीफिक्स आपका मैच नहीं हुआ। इसलिए हम एक नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेटमेंट में हम चला सकते हैं राउट मैप आर वन हमने नाम दिया था, परमिट और ट्वेंटी स्टेटमेंट ले लेंगे और इसमें बाकी सारे आपके परमिट हो जाएंगे। ठीक है, रियल टाइम में भी आप देखोगे ना, ये वाला स्टेटमेंट के लिए आपका बहुत दिक्कत होता है, कभी कभी डिलीट हो जाता है या फिर आप गलती से कॉन्फ़िगर नहीं किए हो तो उससे दिक्कत बन जाता है। तो अभी के लिए आपका सारे अपडेट आ जाना चाहिए, आ गया। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखो जिसके लिए हमने बस इसी नेटवर्क के लिए कुछ रिफ्लेक्शन हमने किया था, कुछ चेंजेस हमने किया था, तो उसके हिसाब से पहले हमारा राउटर टू सिलेक्ट हो रहा था ओरिजिन कोड क्वेश्चन मार्क के साथ। अभी के लिए राउटर थ्री से जब इन्फॉर्मेशन आपका ओरिजिन कोड आई के साथ आ गया तो आई वाला जो ओरिजिन कोड के साथ आपका जो अपडेट है वो आपका बेस्ट बन गया। और ये इन्फॉर्मेशन आप देखो इसके साथ वैलिड एंड बेस्ट आपको दोनों दिखाई दे रहा है। ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन या फिर डाउट हो तो आप पूछो, नहीं तो हम आगे बढ़ेंगे।
क्लियर है सर।
ठीक है, बस आपको एक चीज याद रखना है कि I will always prefer over question mark या फिर IGP is always preferred over incomplete. तो सेवेंथ नंबर पे हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है मेड करके, इसकी फुल फॉर्म मेरे को याद नहीं तो आप इंटरनेट से सर्च कर लेना। तो मेड भी आपका एक पाथ एट्रीब्यूट है, मतलब आपका क्या है कि अगर आपका ओरिजिन कोड तक आपका सही से पाथ एट्रीब्यूट का जो डिसीजन लेना था वो अगर आपका सही नहीं हुआ, no route map R one router BGP one thousand, ठीक है, कोई बात नहीं, जो राउट मैप लगा है उससे कोई अगर अभी के लिए कोई रिफ्लेक्ट नहीं होगा तो हम राउट मैप जो बनाएंगे उसमें मेड सेट करेंगे। ठीक है, अगर ओरिजिन कोड तक आपका सही से कोई डिसीजन नहीं ले जा पाया तो फिर उस केस में आपका क्या होगा, सेवेंथ वाला जो आपके पास पाथ एट्रीब्यूट है मेड है आपके पास, उसको यूज किया जाएगा। और मेड भी एक वैल्यू जैसा आपके पास होता है, जैसे वेट या फिर लोकल प्रेफरेंस का आपका वैल्यू था ना, मेड भी उसी तरह का वैल्यू है। सबसे पहले ये आपका हमेशा क्या होता है, लोएस्ट प्रीफर किया जाता है।
अगर दोनों तरफ से आपके पास कोई पाथ रिसीव हो रहा है, यहाँ से अगर मेड वन है, यहाँ से टू है, तो ये वाला आपका प्रीफर हो जाएगा। जब हम वेट या फिर लोकल प्रेफरेंस वगैरह की बात किए थे तब हमें पता था कि हाईएस्ट वाला आपका प्रीफर होता है, लेकिन मेड के केस में आपका लोएस्ट वैल्यू प्रीफर किया जाएगा। और आप अगर कोई रिडिस्ट्रीब्यूशन परफॉर्म करते हो, मतलब आपके पास कोई OSPF से कुछ इन्फॉर्मेशन था, आपने उसे रिडिस्ट्रीब्यूट कर दी बीजीपी के अंदर, तो उस केस में ये क्या करता है, OSPF में जो आपके पास कॉस्ट वैल्यू या फिर मैट्रिक वैल्यू जो आपका होता है, जो भी आपका मैट्रिक वैल्यू उस प्रीफिक्स के साथ था वो आपका ऑटोमेटिकली मेड वैल्यू के साथ आपका कॉपी हो जाता है। ठीक है, यहाँ पे आईजीपी का मतलब हो सकता है आपका EIGRP, OSPF, ISIS, RIP, कुछ भी आपका हो सकता है, कोई भी आपके पास इंटीरियर गेटवे प्रोटोकॉल हो। अगर किसी भी इंटीरियर गेटवे प्रोटोकॉल से आप बीजीपी के अंदर एडवर्टाइज कर रहे हो रिडिस्ट्रीब्यूट कमांड के साथ, तो उस केस में आपका जो इंटीरियर गेटवे प्रोटोकॉल की जो भी मैट्रिक वैल्यू उस प्रीफिक्स के साथ आपका होता है वो सेम टू सेम एग्जैक्ट आपका मेड वैल्यू के अंदर आपका कॉपी हो जाता है। तो हम कस्टमर 11 पे एक बार चले जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने कुछ रिडिस्ट्रीब्यूशन परफॉर्म करके रखा है। तो यहाँ पे अगर मैं क्या करता हूँ, ठीक है, शो आईपी बीजीपी अगर चला लेता हूँ, तो आप यहाँ पे ये चार प्रीफिक्स के लिए आप देखो, यहाँ पे आपका जो मैट्रिक दिखा रहा है ना, ये आपका मेड वैल्यू होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखना जो मैट्रिक वैल्यू इससे पड़ा है, आप कैसे आप वेरीफाई करोगे, ये इन्फॉर्मेशन आपको OSPF से आ रहा था। शो आईपी राउट, इसके लिए एक बार हम राउटिंग चेक कर लेते हैं OSPF में। तो अगर आप चेक करोगे ना, तो आप यहाँ पे देखना राउट मैट्रिक इज 11, और ये कहाँ से रिसीव हो रहा है, डिस्टेंस वैल्यू आपका 1110 है, इसका मतलब आपका OSPF से रिसीव हो रहा है।
सर ये स्क्रीन, अच्छा अभी आ रहा है सर, स्क्रीन बीच में रुक गया था, अभी आ रहा है।
स्क्रीन आ रहा है ना? अच्छा ठीक है ना, अभी मैं फिर से बता देता हूँ। तो आप देखो ये जो चार प्रीफिक्स को आप एक बार या फिर आप इसी प्रीफिक्स को एक बार देखने की कोशिश करो, यहाँ पे एक वैल्यू आपका फील्ड देखने को मिलेगा मैट्रिक। इसका मतलब आपका होता है कि मेड वैल्यू जो होता है आपका बीजीपी में मैट्रिक की तरह आपका दिखा रहा है, तो ये आपका मेड वैल्यू है एक्चुअली बीजीपी टेबल में। तो इसमें मेड वैल्यू के टेबल में अगर आप देखोगे तो आपको वैल्यू जो है 11 दिखा रहा है। ये 11 आपका कहाँ से आया, ये बीजीपी टेबल के अंदर ये 11 वैल्यू आपका कहाँ से आया एग्जैक्टली। आप अगर यहाँ पे 100 आईपी राउट करके देखोगे ना, तो आपको इसी इंफॉर्मेशन में आपको दिखेगा कि ये नेटवर्क की इंफॉर्मेशन इस डिवाइस तक कहाँ से आया है, OSPF process 5100 से आया है।
उसके बाद OSPF के मैट्रिक अगर आप देखोगे ना तो आपको मैट्रिक यहाँ पे वैल्यू आपको 11 दिखेगा। तो जब हमने कस्टमर 11 राउटर के ऊपर OSPF to BGP हमने रिडिस्ट्रीब्यूट कर दी, तो इसने क्या किया, ये जो एग्जैक्ट मैट्रिक वैल्यू आपके पास अवेलेबल था इसको इसने कॉपी करके कहाँ तक ले लिया, आपका मैट्रिक वैल्यू बीजीपी टेबल में मेड वैल्यू के अंदर आपका अपडेट कर दिया। इसका मतलब यही है किसी भी राउटर के ऊपर अगर आप जाके क्या करते हो, रिडिस्ट्रीब्यूट करते हो किसी प्रीफिक्स को बीजीपी के अंदर, तो वो क्या करता है आपका मेड वैल्यू उस प्रीफिक्स का जो भी आपका आईजीपी का मैट्रिक होता है उस वैल्यू को कॉपी कर लेता है मेड वाले टेबल में, ठीक है। और उसके बाद अगर हम देखेंगे बाय डिफॉल्ट आपका जो भी प्रीफिक्स आप इंजेक्ट करते हो नेटवर्क कमांड के साथ, उसके लिए आपका मेड वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। अगर आप नेटवर्क कमांड चला रहे हो किसी प्रीफिक्स के लिए और बीजीपी में एडवर्टाइज करने की कोशिश करते हो तो उस केस में आपको दिखेगा वो इन्फॉर्मेशन आपके मेड वैल्यू आपका क्या होगा, जीरो के साथ आपको दिखेगा। ये भी यहाँ पे दिखा रहा है आपको जीरो वैल्यू के साथ, क्योंकि ये R2 के पास आपका टू डॉट टू डॉट वाला जो इन्फॉर्मेशन है ना, ये आपका इंजेक्ट किया गया है बीजीपी के अंदर नेटवर्क कमांड के साथ, इसीलिए इसकी मैट्रिक आपका जीरो दिखा रहा है, ठीक है। तो नेटवर्क कमांड के साथ अगर कोई प्रीफिक्स को आप एडवर्टाइज कराते हो, या फिर आप ऐसा समझ सकते हो जिस प्रीफिक्स का ओरिजिन कोड आई होगा उसकी मेड वैल्यू हमेशा जीरो बनेगा, या फिर किसी भी प्रीफिक्स या फिर नेटवर्क को अगर हम बीजीपी के अंदर नेटवर्क कमांड के साथ एडवर्टाइज कराते हैं तो उस केस में उसकी मेड वैल्यू बाय डिफॉल्ट आपका क्या होता है, जीरो होता है। तीसरी ऑप्शन हमारे पास है कि मेड वैल्यू आपका हमेशा क्या है, आईबीजीपी के अपडेट में कैरी होके मेड वैल्यू जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे होगा, आप देखो R2 और R1 के पास आपका आईबीजीपी नेबरशिप है, तो R2 के पास अगर आप कोई मेड वैल्यू सेट करोगे किसी प्रीफिक्स के लिए तो वो इन्फॉर्मेशन आपके R1 तक आ जाएगा, क्योंकि R1 और R2 के बीच जो आपका नेबरशिप टाइप है वो आपका आईबीजीपी नेबरशिप है, इसलिए आपका R2 से इंफॉर्मेशन R1 तक ट्रैवल हो जाएगा। उसके बाद अगर हम देखते हैं कि ई बीजीपी के केस में अगर हम देखेंगे तो ई बीजीपी के केस में भी आपका मेड वैल्यू क्या होता है, आपका एक ऑटोनोमस सिस्टम नंबर से दूसरे ऑटोनोमस सिस्टम नंबर तक आपका ट्रैवल होता है। ये थोड़ा कंफ्यूज आपको बना देगा, आप आ, मैं इसको एक बार लिख लेता हूँ फिर उसके बाद आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, एक ही लाइन में आप समझ जाओगे।
travel from one autonomous system to another but not more than that. ठीक है, तो आपका ऐसा होता है। अब देखो अगर कस्टमर 11 राउटर पे आप देखो कस्टमर 11 ये जो पिंक कलर का एरिया है ना फास्ट वाला, ये एक अलग सा ऑटोनॉमस सिस्टम नंबर है, और ये जो टाटा का एरिया है ग्रे कलर का, ये एक अलग सा ऑटोनॉमस सिस्टम नंबर है। फिर से पिंक कलर का अगर आप देखोगे ना, ये आपका अलग सा ग्रे कलर मतलब अलग सा ऑटोनॉमस सिस्टम का एरिया है। तो कस्टमर 11 पे अगर मैं कुछ भी मेड वैल्यू सेट करता हूँ ना, तो ये मेड वैल्यू आपका E B G P neighbour R2 तक आ जाएगा, मतलब एक ऑटोनॉमस सिस्टम नंबर से दूसरे ऑटोनॉमस सिस्टम तक तो आ जाएगा। और आपको पता है अगर दूसरे ऑटोनॉमस सिस्टम R2 के पास आ गया तो R2 अपना IBGP नेबर को भी दे सकता है, क्योंकि मेड वैल्यू मैंने लिख लिया कि IBGP neighbour to IBGP neighbour MED value आपका IBGP update में ट्रैवल करता है, तो ये कर लेगा, R4 तक आ जाएगा। लेकिन ये इंफॉर्मेशन R4 से आगे दूसरे ऑटोनॉमस सिस्टम नंबर तक मतलब कस्टमर 12 तक ये नहीं आएगा। तो इसका मतलब यही है, from one autonomous system the MED value can be travel to another autonomous system number but not more than that. ठीक है, दिल्ली से अगर हम कोई मेड वैल्यू सेट करते हैं दिल्ली वाले एज राउटर पे, तो ये अपना EBGP नेबर जो टाटा वाला प्रोवाइडर एज या फिर EBGP राउटर है R2 या फिर R3, उनको मेड वैल्यू दे सकता है। लेकिन जब R4 या फिर R5 अपने EBGP नेबर को देने की अपडेट कोशिश करेंगे तो उस केस में आपका मेड वैल्यू दूसरे ऑटोनॉमस सिस्टम नंबर पे आपका ट्रैवल नहीं करेगा। तो इसलिए मैंने ये लाइन लिखा, MED value can be carried और travel from one autonomous system number to another autonomous system number but not more than that. ये आपको याद रखने की जरूरत होता है। और मेड वैल्यू आपका बाय डिफॉल्ट जैसे आपका प्रीफर होता है ना, मेड वैल्यू आपका लोएस्ट मैंने बताया कि मेड वैल्यू आपका प्रीफर होता है। उसके बाद आपका बाय डिफॉल्ट जैसे मैंने आपको रूल बताया कि अगर नेटवर्क कमांड के साथ आप एडवर्टाइज कर रहे हो तो मेड वैल्यू जीरो होता है, रिडिस्ट्रीब्यूट करते हो तो आईजीपी से जो भी आपका मैट्रिक होता है वो मेड वैल्यू में आपका कॉपी हो जाता है। लेकिन हम अगर चाहे तो राउट मैप का यूज करके सेम फॉर्मेट हम यूज करके मेड वैल्यू भी हम अपने नेबर की तरफ कुछ ज्यादा दे सकते हैं। तो आपको पता है जो लोएस्ट वाला मेड वैल्यू के साथ है वो प्रीफर होगा। तो एक तरफ से अगर मैं ज्यादा कर लूंगा अपने टोपोलॉजी के हिसाब से, आपको पता है कि R2 और R3 दोनों दे रहे हैं मेड वैल्यू जीरो के साथ, सॉरी मेड वैल्यू 11 के साथ आपको R1 को दे रहे हैं, क्योंकि ये रिडिस्ट्रीब्यूटेड आपका पास नेटवर्क जो है ये रिडिस्ट्रीब्यूटेड था। तो R10 के बारे में अगर मैं बात करता हूँ, R3 से अपडेट नहीं आ रहा है क्या, देखेंगे क्यों नहीं आ रहा है। ठीक है, तो इसके पास मेड, मेड वैल्यू सबके सबके लिए अगर आप देखोगे तो 11 के साथ आ रहा है। एक बार हम देख लेते हैं R3 से हमने कुछ चेंजेस तो नहीं किया।
Do show IP BGP, ठीक है। क्यों नहीं आ रहा है मैं आपको बता रहा हूँ। आप देखो, हाँ, इसको अगर मैं चलाऊंगा अभी के लिए ये फिर से टाइम ले लेगा, मैं बता देता हूँ आपको। राउटर बीजीपी, ठीक है। ये ट्रबल शूट हम करते हैं। हमने क्या किया था, आर थ्री के तरफ से हमने आउट डायरेक्शन में आर वन के तरफ एक राउट मैप हमने लगाया, लेकिन बाद में हमने क्या किया, राउट मैप को ही हमने डिलीट कर दी। लेकिन राउट मैप तो डिलीट हो गया, लेकिन ये जो कमांड है ना आर वन के तरफ, ये कमांड आपका पड़ा हुआ है आउट में। तो आपके डिवाइस अभी क्या कर रहा है, कुछ भी अपडेट भेजने से पहले चेक कर रहा है राउट मैप, और उसे कोई राउट मैप ही नहीं मिल रहा है। तो उस केस में उसे इंटरेस्टिंग ट्रैफिक कुछ भी नहीं मिला, मैच नहीं हुआ। तो आर वन के तरफ ये क्या कर रहा है, कुछ भी अपडेट नहीं भेज पा रहा है। इंप्लिसिट डिनाई आपका बाय डिफॉल्ट होता है ना राउट मैप में, तो ये बाय डिफॉल्ट आपका क्या हो रहा है, इंप्लिसिट डिनाई, सारे कुछ आपके डिनाई हो रहे हैं। इसीलिए आर वन के पास अगर आप अभी देख रहे हो तो आर थ्री के तरफ से आपका कोई भी अपडेट नहीं आ रहा है। तो एक बार वो कमांड मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आर थ्री में आप देखो ये वाला आपका लगा हुआ है, आर वन राउट मैप जो है आपका आउट डायरेक्शन में लगा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इस राउट मैप आर वन के अंदर ही हम मेड वैल्यू क्या करेंगे, सेट करेंगे। इसको एक बार हम हटा देते हैं टेस्ट के लिए, ठीक है। अभी के लिए यहाँ दोनों तरफ से आ जाना चाहिए, आ गया। तो टेन के नेटवर्क के लिए हम जो भी चेंजेस करेंगे इसी के लिए करके देखेंगे। अब देखो दोनों के लिए मेड मेड वैल्यू आपका सेम आ रहा है, इसलिए मेड के अकॉर्डिंग आपका जो भी पाथ का सिलेक्शन डिसीजन आपका लेना चाहिए था वो डिसीजन आपका नहीं बन रहा है। तो हम क्या करेंगे, आपको पता है कि अगर आप एक को बेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे हमारा बेस्ट कौन सा है, बेस्ट आपको पता है कि आपका टू वाला राउटर बेस्ट बन रहा है। तो हम क्या करेंगे, थ्री को बेस्ट करेंगे। तो थ्री को बेस्ट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये जो आपके पास मेड वैल्यू है ना, हो सकता है तो ये मेड वैल्यू को हम थोड़ा ज़्यादा कर देंगे इलेवन से, कि थ्री से जो मेड वैल्यू है ये आपका इलेवन है, इसको अगर मैं ट्वेल्व कर लेता हूँ या फिर उससे कुछ ज़्यादा कर लेता हूँ तो उससे क्या होगा, जो इलेवन वाला लोएस्ट आपका है वो आपका प्रीफर हो जाएगा। या फिर हम एक काम कर सकते हैं, टू से आपके पास जो वैल्यू आ रहा है वो आपका इलेवन आ रहा है, तो थ्री से जो आपके एडवर्टाइजमेंट आगे जा रहे हैं इस एडवर्टाइजमेंट को हम क्या करेंगे, कुछ कम कर देंगे, इलेवन से थोड़ा वैल्यू जो है कम कर देंगे। तो हम इस बार क्या करेंगे, वैल्यू थोड़ा ज़्यादा करेंगे आर टू के पास, यहाँ से हम थोड़ा खेलेंगे। तो आर थ्री आर टू के पास जब मैं जाऊंगा, सबसे पहले हमें क्या करना है, इंटरेस्टिंग ट्रैफिक मैच करना है। तो इस बार मैं प्रीफिक्स लिस्ट यूज नहीं करूंगा, मैं इंटरेस्टिंग ट्रैफिक मैच करने के लिए एक्सेस लिस्ट यूज करूंगा। तो मैं एक्सेस लिस्ट ले लूंगा टेन के नेटवर्क के लिए, तो टेन नेटवर्क इसके नाम मैंने ले लिया, और इसके बाद मैं परमिट स्टेटमेंट चलाऊंगा, एक्सेस लिस्ट, अच्छा।
अच्छा ये पहले बता रहा है आपका स्टैंडर्ड है या फिर एक्सटेंडेड डिफाइन करने के लिए। ओ सॉरी, ये आपका नेम मोड यहाँ से नहीं उठाता है। ठीक है, मैं हमें काम करेंगे आईपी एक्सेस लिस्ट और उसके बाद एक्सटेंडेड, फिर उसके बाद मैं नेम ले लूँगा टेन नेट वाला। ठीक है, क्या हो रहा है इसे, सही तो है। इनवैलिड एक्सेस लिस्ट का नाम क्यों बता रहा है? वर्ड में ये नंबर नहीं ले रहा है क्या? ओके ठीक है, नेट चलाते हैं। ठीक है, ये वर्ड में नंबर नहीं ले रहा है, तो मैंने कभी ये वेरीफाई नहीं किया है, हो सकता है एक्सेस लिस्ट में ऐसा कुछ रूल भी होगा। ठीक है, तो हमने नेट ले लिया। इसके अंदर हम क्या मैच कराएंगे, हमें एड्रेस मैच कराना है। तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट हम चलाएंगे, परमिट वाला स्टेटमेंट। परमिट में हम क्या करेंगे, एक मैच कराएंगे नेटवर्क कौन सा, टेन का नेटवर्क ten dot zero dot zero dot zero. और एक्सेस लिस्ट में आपको पता है आपको वाइल्ड कार्ड मास्क की जरूरत होता है। तो हमारा जो सबनेट मास्क है ये स्लैश ट्वेंटी फोर का है, two five five dot two five five dot two five five dot zero का। तो इसकी वाइल्ड कार्ड मास्क अगर हम देखेंगे तो इस केस में आपका होगा, ठीक है, परमिट आईपी यहाँ पे लिखने की जरूरत होता है। उसके बाद ten dot zero dot zero dot zero, फिर मैं वाइल्ड कार्ड मास्क इसकी ले लूँगा। ठीक है, ये आपका सोर्स होगा। और उसके बाद आप आपको डेस्टिनेशन मेंशन करने की ज़रूरत है, तो डेस्टिनेशन मैं क्या करूँगा, एनी लगा लूँगा कि आपका डेस्टिनेशन कुछ भी हो, सोर्स अगर ये होगा तो उस केस में। लेकिन जब आप राउट मैप में कुछ भी चीज़ मेंशन करने के आप मतलब जो कंट्रोल प्लेन ट्रैफिक हमारे पास होता है ना, जैसे ये बीजीपी का अपडेट वगैरह हम दे रहे हैं ना, ये सारे आपके कंट्रोल प्लेन ट्रैफिक है। इनके लिए आपके पास सजेस्टेड है कि आप हमेशा क्या करो, आप स्टैंडर्ड एक्सेस लिस्ट ही यूज करो, क्योंकि हम यहाँ पे सिर्फ क्या कर रहे हैं, सोर्स नेटवर्क को मैच करा रहे हैं, कोई डेस्टिनेशन यहाँ पे मेंशन करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे ये वाला अगर मैं लगाऊंगा ये काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे सोर्स डेस्टिनेशन दो आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, एक स्टैंडर्ड वाला मैं ले लेता हूँ। तो आईपी एक्सेस लिस्ट स्टैंडर्ड हम ले लेते हैं, मैं इसका नाम ले लेता हूँ, ठीक है, न्यू ले लेता हूँ। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, परमिट कराएंगे ten dot zero dot zero dot zero और इसके लिए हम वाइल्ड कार्ड मास्क जो है लगा लेंगे। ठीक है, ये स्टेटमेंट आपका परमिट हो गया। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, राउट मैप एक बनाएंगे। राउट मैप का हम कुछ भी नाम दे देंगे, मैं यहाँ पे आर वन ले रहा हूँ और परमिट टेन के साथ हम लेंगे। इसमें हम मैच करेंगे उस एक्सेस लिस्ट को, मैच आईपी एड्रेस और एक्सेस लिस्ट जो हमने बनाया उसका नाम हम ले लेंगे। तो न्यू करके हमने बनाया तो मैंने न्यू दे दिया। अभी हमारा interesting traffic match route map में भी हो गया, हमने एक्सेस लिस्ट को मैच करा दी। अभी क्या करेंगे, हम मैट्रिक जो है उसे सेट करेंगे। तो हमारा पास कमांड होता है मेड वैल्यू सेट करने के लिए, सेट मैट्रिक। ठीक है, उसके बाद हम मैट्रिक वैल्यू आप क्या सेट करना चाहते हो, ठीक है, यहाँ पे आपके पास पहले कुछ ऑप्शन दे रहा है कि आप ऐड या सब्सट्रैक्ट आप क्या करना चाहते हो, मतलब कुछ वैल्यू को आप कम कराना चाहते हो या फिर कुछ वैल्यू को आप ज़्यादा कराना चाहते हो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कुछ वैल्यू ज़्यादा करेंगे। तो हमने क्या बता रहा है, ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, कुछ वैल्यू ज़्यादा ले लेंगे। तो प्लस हम कितना वैल्यू से ज़्यादा करेंगे, टेन के साथ हम ज़्यादा कर लेंगे। तो हमने ऐसा कर दिया। या फिर आप चाहो तो मैनुअली कोई भी वैल्यू आप सेट कर सकते हो। तो मैंने बताया कि जो मैट्रिक वैल्यू है उससे आप क्या करो, आप हंड्रेड ज़्यादा कर दो या फिर ट्वेंटी, कुछ भी वैल्यू आप ले सकते हो। तो हमने राउट मैप ले ली। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये राउट मैप को अपने नेबर की तरफ हम क्या करेंगे, कॉल कर लेंगे। तो नेबर, हमारा नेबर का आईपी है ये वाला, और राउट मैप हमने कॉल कर दी आर वन, और आउट डायरेक्शन में हमने लगाया कि आर टू जब कोई आर वन की तरफ एडवर्टाइजमेंट देगा तो उस केस में अपडेट के साथ जो भी आपका प्रीफिक्स पड़ा होगा उसके ऊपर ये रिफ्लेक्ट हो जाना चाहिए। और बाकी बाकी प्रीफिक्स को भी हमें परमिट करना पड़ेगा। आपको पता है कि अगर मैं नहीं करूंगा तो सिर्फ इसी के साथ जो आपका प्रीफिक्स मैच हुआ है ना राउट मैप में, तो उसी के साथ ये आपका रिफ्लेक्ट हो जाएगा जो आपने मैच किया है न्यू वाला जो एक्सेस लिस्ट है। तो मैं क्या करूंगा, राउट मैप आर वन परमिट वाला स्टेटमेंट और सीक्वेंस नंबर कुछ ज़्यादा ले लूंगा और इसमें बाकी सारे को मैं परमिट कर लूंगा, ताकि क्या होगा, जो हमारा पहले स्टेटमेंट के अंदर है उसके लिए हमने कुछ एट्रीब्यूट सेट किया है, वो एट्रीब्यूट के साथ वो रिफ्लेक्ट में आ जाएगा और बाकी के लिए कोई एट्रीब्यूट आपका सेट नहीं होगा, वो जैसे कि जनरल आपका एडवर्टाइजमेंट है उसी तरह से आपका चले जाएंगे। अभी के लिए अगर मैं आर वन के पास आ जाऊंगा और यहाँ पे अगर हम चेक करते हैं तो आप चेक करना कि यहाँ पे जो आपका पुराना मैट्रिक 11 के साथ था उसके साथ 100 वैल्यू हमने हमने इंक्रीमेंट की और इसने 100 वैल्यू के साथ उसे इंक्रीमेंट कर दिया, और उसके साथ साथ इसने जो लोएस्ट वैल्यू के साथ आपका आर थ्री की तरफ से आ रहा था इसकी मेड वैल्यू अभी लोएस्ट बन गया, इसलिए इसने क्या किया आर थ्री को ही बेस्ट पाथ बना लिया, क्योंकि इससे जो मेड वैल्यू आपके पास आ रहा है तो ये आपका बेस्ट बन रहा है। तो मेड वैल्यू जैसे कि आपका लोएस्ट हमेशा प्रीफर किया जाता है तो उसी हिसाब से इसने क्या किया, उसको प्रीफर बना लिया। ये समझ में आया ना, या फिर कोई कंफ्यूजन हो?
नहीं सर, ओके सर।
ठीक है, तो इसमें भी बस आपको याद रखने की जरूरत है कि मेड वैल्यू आपका सेवन नंबर का पाथ एट्रीब्यूट है और मेड में हमेशा आपका लोएस्ट प्रीफर किया जाता है। और आपको जो मैंने बताया कि डायरेक्टली अगर आपके पास आई कोड के साथ कोई नेटवर्क इंजेक्ट हुआ है तो उसका मेड वैल्यू जीरो, और आपके पास अगर आप देखोगे कि क्वेश्चन मार्क के साथ अगर आपके पास कोई आ रहा है तो उसके लिए आपका मेड वैल्यू जो है आईजीपी से जो आपका मेड वैल्यू होगा वही आपका कॉपी हो जाता है। तो ये स्टेटमेंट को मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अगर यहाँ तक भी आपका डिसीजन नहीं बना, मेड के अकॉर्डिंग अगर आपका डिसीजन भी नहीं बन पाया, तो हमारे पास नेक्स्ट पाथ एट्रीब्यूट चेक किया जाता है जो आपका एट नंबर का पाथ एट्रीब्यूट है, उसके नाम है Exteranal Over Internal.
ठीक है, इसका मतलब डायरेक्टली आपके पास यही है कि मान लो ये R1 आपके पास है, ये R2 है, ये R3 है, एक एक्स नेटवर्क का इंफॉर्मेशन दोनों तरफ से आ रहा है और ये EBGP नेबर है और ये IBGP नेबर है। तो उस केस में जो EBGP नेबर जो एडवर्टाइजमेंट देता है ना, वही पाथ आपका प्रीफर किया जाता है। ठीक है, तो एक्सटर्नल नेबर या फिर एक्सटर्नल बीजीपी नेबर मेरे को जो अपडेट देगा वो हमेशा मेरे पास प्रीफर रहेगा। किसके अकॉर्डिंग? अगर मेरे पास उसके लिए इंटरनल नेबर भी इंफॉर्मेशन दे रहा है तो हमेशा मैं क्या करूंगा, एक्सटर्नल नेबर को ही बेस्ट मानूंगा। ठीक है, तो इसके लिए आपका रूल है, इसके लिए बेसिकली आपके पास एडी वैल्यू एडी वैल्यू जो होता है ना, उसी के अकॉर्डिंग ही आपका डिसाइड किया जाता है। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि EBGP से अगर आपके पास कोई अपडेट आ रहा है तो उसके एडी वैल्यू आपके पास होता है ट्वेंटी, और IBGP वाला अगर कोई नेबर आपको कोई इंफॉर्मेशन एडवर्टाइज कर रहा है तो उस केस में आपका एडी वैल्यू क्या होता है, टू हंड्रेड। इसीलिए आपको आपको हमेशा पता है, पहले से मैंने आपको राउट सिलेक्शन क्राइटेरिया जब मैं बताया था तभी मैंने आपको बताया था कि हमेशा आपका लोएस्ट एडी वैल्यू जो होता है ना वो आपका प्रीफर किया जाता है। तो यहाँ पे आपके पास क्या है, EBGP नेबर से जो इन्फॉर्मेशन आ रहा है उसके एडी वैल्यू आपके पास लोएस्ट है, इसलिए ये आपका हमेशा प्रीफर किया जाता है। तो इसमें अगर मैं जाके देखता हूँ कोई इन्फॉर्मेशन, आप देखो R2 के पास हम जाते हैं, क्योंकि R2 के पास आपके पास क्या है, EBGP नेबर और IBGP नेबर दोनों है। सो IP BGP अगर हम यहाँ पे करते हैं, अच्छा एक काम करते हैं, R1 से मैं एडवर्टाइज कर देता हूँ एक नेटवर्क को, वन वाला जो नेटवर्क है ना उसको BGP के अंदर हम करेंगे, ये अभी तक एडवर्टाइज नहीं हुआ है। तो भी R2 के पास कुछ इन्फॉर्मेशन R1 से जाएगा ना, network one dot one dot one dot one, mask value two five five slash two five five slash two five five two five five, ये आपका चला जाता है, कोई दिक्कत नहीं। सॉफ्ट, ठीक है। तो R2 के पास अगर मैं जाके अभी के लिए चेक करूंगा तो R1 के इन्फॉर्मेशन भी आपके पास आ रहा है, और आपके पास ये जो आर आर लिख के आ रहा है इसके बारे में भी हम लेटर देखेंगे ये क्यों आ रहा है। तो देखेंगे तो ये इन्फॉर्मेशन आपको IBGP नेबर से आ रहा है और ये इन्फॉर्मेशन आपको EBGP नेबर से आ रहा है, ये टेन का इन्फॉर्मेशन। तो हम एक बार क्या करते हैं, इसकी इन्फॉर्मेशन राउटिंग टेबल में आप जाके देखते हैं। तो I P B G P sorry show I P route B G P हम एक बार कर लेते हैं। तो आप देखना ये जो इन्फॉर्मेशन आपके पास आ रहा है ना, ये आपका EBGP नेबर आपको दे रहा था। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो EBGP नेबर के लिए तो अच्छा ये वाला OSPF से प्रीफर हो गया इसलिए, ठीक है, हम BGP टेबल में इसको चेक कर सकते हैं। सो IP BGP को चेक कर लेते हैं। एडी वैल्यू यहाँ पे दिखा रहा है ना, यहाँ पे बस इंटरनल दिखा रहा होगा, ये वाला इंटरनल नेबर दे रहा है।
ठीक है, कुछ दूसरा नेटवर्क मैं यहाँ पे बनाता हूँ आर वन के ऊपर, या फिर आर थ्री के ऊपर एक बार मैं करता हूँ। ये क्यों हो रहा था दिक्कत ये भी मैं आपको बताऊंगा लेटर। तो आर थ्री के ऊपर एक नेटवर्क मैं कॉन्फ़िगर करता हूँ, I P route sixty dot zero dot zero dot one two five five two five five two. एक काम करते हैं ना, इंटरफेस लूपबैक टेन ले लेता हूँ, आईपी एड्रेस इसको मैं दे देता हूँ seventy five dot zero dot zero dot one two five five dot zero dot zero dot zero. और बीजीपी के अंदर इसको मैं क्या करूँगा, नेटवर्क कमांड के साथ एडवर्टाइज करा दूंगा। Router BGP one thousand network seventy five dot zero dot zero dot zero और मास्क वैल्यू हमारे पास है स्लैश एट का, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन हमें ओ एस पी एफ से नहीं मिल रहा है, किसको, आर टू को। Are to के पास अगर मैं जाके देखूंगा शो I P route BGP, तो आप यहाँ पे देख लो, अरे वो इन्फॉर्मेशन अभी तक नहीं आया है क्या, एक सेकेंड थोड़ा ट्रबल शूट कर लेते हैं। Do show I P B G P seventy five का इन्फॉर्मेशन आ रहा है, तो are to के पास भी आ जाना चाहिए। तो I P B G P इसके पास क्यों नहीं आ रहा है? तो I P B G P neighbour, आपके पास ऐसा अगर कोई दिक्कत आपके पास हो रहा है ना, तो आप सबसे पहले show I P B G P summary चलाओ, चेक कर लो कि आपके नेबर जो है वो सही है कि नहीं है, ठीक है। आपके नेबर है आर वन जो है ना वो आपके साथ नेबर है और एक प्रीफिक्स भी उसके पास जो एडवर्टाइज जो है वो आपको दे रहा है, लेकिन दूसरे आईबीजीपी नेबर से जो अपडेट आपके पास आ रहा है ना वो नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब हो सकता है आपका राउट रिफ्लेक्टर में कोई दिक्कत हो सकता है। तो यहाँ पे हम जाएंगे do show run section router BGP और यहाँ पे हम देखेंगे कि आर थ्री शायद आपका राउट रिफ्लेक्टर क्लाइंट नहीं है, इसलिए नॉन क्लाइंट से आए हुए अपडेट दे देना चाहिए। नॉन क्लाइंट से अगर कोई अपडेट आया तो उस केस में भी आपका देना चाहिए था, क्योंकि आर वन के पास आ रहा है और आने के बाद ये बेस्ट भी बन रहा है, वैलिड एंड बेस्ट दोनों हो रहा है ना। तो एक बार हम देख लेते हैं राउट रिफ्लेक्टर का कोई दिक्कत हो सकता है, ये आर वन को क्यों नहीं दे रहा है, सॉरी are to को क्यों नहीं दे रहा है। बाप रे ये बहुत टाइम ले रहा है हमें। ठीक है, तो अच्छा आर वन के पास हमने राउट रिफ्लेक्टर कॉन्फ़िगर ही नहीं किया है, पहले जो हमने किए थे ना वही बस कॉन्फ़िगर हुआ था और किसी को हमने नहीं किए हैं। तो हम एक काम करेंगे, नेबर two dot two dot two dot two को हम क्या करेंगे, राउट रिफ्लेक्टर क्लाइंट डिक्लेयर कर लेंगे और नेबर थ्री को भी हम कर लेंगे। अच्छा पहले का Configuration जो है हमारा हट गया था ना, इसलिए दिक्कत हुआ, ठीक है।
ये रिफ्रेश ऑटोमेटिकली आपका हो जाता है। तो अभी अगर हम जाके देखेंगे इसके पास तो 70 का इन्फॉर्मेशन अभी आ जाना चाहिए, ठीक है। अभी दो दो प्रीफिक्स का इन्फॉर्मेशन R1 से आ रहा है, इसका मतलब वो वाला आ जाना चाहिए। दिक्कत आपको पता चला ना मैंने क्या किया, कैसे इसको ट्रबल शूट किया। तो इसके पास हमें पता है कि ये जो ये जो राउटर है ना R2, ये इन्फॉर्मेशन R3 के पास एडवर्टाइज हुआ है, इसका मतलब ये इन्फॉर्मेशन R1 के पास आएगा, R1 घुमा के ये इन्फॉर्मेशन R2 को देना चाहिए, लेकिन R2 के पास इन्फॉर्मेशन नहीं आया है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने 100 IP BGP summary चलाया कि मेरा नेबरशिप का स्टेटस सही है कि नहीं है, चेक करता हूँ। तो मेरे को पता चला नेबरशिप का स्टेटस सही है। तो उसके बाद मैंने देखा कि ये प्रीफिक्स, लेकिन नेबर तो सही है लेकिन नेबर मेरे को प्रीफिक्स नहीं दे रहा है। तो मैं डायरेक्टली उस नेबर के पास गया और वहाँ पे मैंने चेक किया और मेरे को पता चला कि ये आईबीजीपी नेबर रूल के हिसाब से होता है ना, एक आईबीजीपी नेबर से रिसीव किया हुआ अपडेट दूसरे को नहीं देते हैं बाय डिफॉल्ट। तो हमने यहाँ पे राउट रिफ्लेक्टर कॉन्फ़िगर ही नहीं किया था, तो इसको मैंने क्या किया, राउट रिफ्लेक्टर बना दिया, इसको क्लाइंट डिफाइन कर दी, इसको भी क्लाइंट डिफाइन कर दी। तो रूल के हिसाब से एक क्लाइंट से दिया हुआ अपडेट एक राउट रिफ्लेक्टर और एक क्लाइंट को दे देता है, और उसने राउट टू के पास दे दिया। अभी अगर यहाँ पे मैं 100 आईपी राउट बीजीपी करता हूँ तो आप देखना ये वाला जो प्रीफिक्स है ना, ये आपको ईबीजीपी नेबर आपको दे रहा है, तो इसमें एडी वैल्यू आपका 20 के साथ आ रहा है। और इसमें अगर आप देखोगे ना, ये एक आईबीजीपी नेबर से इसने ये इन्फॉर्मेशन आपके पास रिसीव हुआ है और एक आईबीजीपी नेबर ने इसे एडवर्टाइज किया है, इसीलिए ये इन्फॉर्मेशन आपको 200 एडी वैल्यू के साथ मिल रहा है। तो एज ए रूल, जैसे राउट सिलेक्शन क्राइटेरिया या फिर प्रेफरेंस रूल के हिसाब से अगर हम बात करते हैं तो क्या होता है, हमेशा लोएस्ट एडी वैल्यू आपका प्रीफर किया जाता है। तो इसलिए आपका ईबीजीपी से मिला हुआ अपडेट हमेशा आपके पास क्या किया जाता है, आपका प्रीफर किया जाता है। तो अगर मैं एक काम करता हूँ, ये इन्फॉर्मेशन आप देखो अभी के लिए आपको आईबीजीपी नेबर दे रहा है, ठीक है। तो इसी को बस ये बेस्ट बना रहा है, क्योंकि अगर मैं बीजीपी टेबल में भी देखूंगा ना तो एक ही इन्फॉर्मेशन आपको रिसीव हो रहा है, आपको कोई ईबीजीपी नेबर नहीं दे रहा है। तो मैं एक काम करूंगा, कस्टमर 11 के पास मैं चला जाऊंगा और इसमें मैं एक राउट, इसमें भी सेम इन्फॉर्मेशन मैं एडवर्टाइज करा दूंगा। क्या करूंगा, इंटरफेस लूप बैक 10 में ले लूंगा, सेम आईपी को मैं एडवर्टाइज करा दूंगा। इसमें आईपी एड्रेस 75.0.0.2 इसमें दे देता हूं ताकि कॉन्फ्लिक्ट ना हो। और इसी नेटवर्क को मैं क्या करता हूँ, एडवर्टाइज करा देता हूँ बीजीपी में। राउटर बीजीपी यहाँ पे हमने चला के रखा है 5100, नेटवर्क 75.0.0.0 और मास्क वैल्यू मैं क्या दे देता हूँ 255.0.0.0, ठीक है। तो अभी के लिए अगर मैं ये नेटवर्क अभी के लिए इसके पास भी अवेलेबल है, इसके पास भी अवेलेबल है, इसके पास अवेलेबल है तो उसने घुमा के इसके पास आया था, यहाँ से भी अवेलेबल है तो ये भी एडवर्टाइज कराएगा। तो अभी के लिए अगर मैं R2 के पास चला जाता हूँ ना, तो आप देखना ये इन्फॉर्मेशन आपको दोनों तरफ से रिसीव हो रहा है।
ठीक है। एक तो आपके पास आपका आई ई बीजीपी नेबर आपको दे रहा है और एक आपके पास क्या है, आपका आई बीजीपी नेबर भी आपको दे रहा है। तो ये लोकल प्रेफरेंस इसमें आई बीजीपी नेबर वाला जो है ना, उसमें लोकल प्रेफरेंस आपका हंड्रेड है, इसीलिए ये आपका क्या हुआ, आपका प्रीफर हो गया। तो मैं काम करूंगा राउटर टू के पास इसको सेम करना पड़ेगा, क्योंकि लोकल प्रेफरेंस जहां से बेस्ट होगा वो सिलेक्ट कर लेगा। क्योंकि मैंने आपको फिर से बता रहा हूँ कि आपके पास जो पाथ लिस्ट होते हैं ना, पाथ एट्रीब्यूट्स आपके पास होते हैं, वो पहले से एक के बाद एक चेक किए जाते हैं और लोकल प्रेफरेंस आपका पहले चेक किया जाएगा और उससे ये मैच हो गया, और आईबीजीपी नेबर से जो आपके पास लोकल प्रेफरेंस आपको रिसीव हो रहा है वो आपका बेस्ट हो जाएगा, क्योंकि ये बेस्ट है। तो मैं एक काम करूंगा, राउटर बीजीपी वन थाउजेंड पे जाऊंगा और ये वाले जो नेबर के लिए ना मैं कुछ लोकल प्रेफरेंस सेट कर लूंगा। लोकल, अच्छा लोकल प्रेफरेंस हमें सेट करना पड़ेगा राउट मैप के साथ। तो मैं काम करूंगा, मैं आईपी प्रीफिक्स लिस्ट में ले लूँगा, आ, कौन से नेटवर्क के लिए है, 75 नेटवर्क के लिए, और परमिट कराऊंगा कौन सी नेटवर्क को, ये 75 नेटवर्क स्लैश एट का है, ठीक है। और राउट मैप बनाऊंगा 75 के नाम से मैं बनाता हूँ, और परमिट 10 वाला स्टेटमेंट मैंने ले लिया। Match IP address prefix list, जो प्रीफिक्स लिस्ट मैंने बनाया इसके लिए उसको मैच करा रहा हूँ, उसके नाम मैंने 75 दिया है, उसको मैच करा दिया। और लोकल प्रेफरेंस इसके लिए भी मैं क्या करता हूँ, यहाँ से भी 100 रिसीव हो रहा है, इसके लिए भी मैं क्या करता हूँ 100 सेट कर दूँ। और फिर मैं और एक राउट मैप का स्टेटमेंट चलाऊंगा बाकी सारे के लिए, राउट मैप सेम नाम का 75 परमिट 20, इसमें सारे को परमिट करा दूंगा। और राउटर बीजीपी प्रोसेस के अंदर मैं जाऊंगा, नेबर जो हमारे पास है इसके लिए राउट मैप मैं क्या करूंगा 75 इन डायरेक्शन में लगाऊंगा। मतलब ये नेबर अगर मेरे को कोई अपडेट दे रहा है तो उसके लिए ये राउट मैप के साथ जो हमने एट्रीब्यूट सेट किया है वो एट्रीब्यूट आपका सेट होकर इन्फॉर्मेशन मेरे पास आ जाए, ठीक है। अभी के लिए अगर मैं चलाता हूँ do show I P B G P, तो आप देखना यहाँ से भी हंड्रेड आ रहा है, यहाँ से भी हंड्रेड आ रहा है, ठीक है। फिर भी हमारा बेस्ट पाथ जो है वो सिलेक्ट नहीं हुआ, यही वाला आपका बेस्ट पाथ बन गया। क्यों बना? अब देखो फिर से एक दिक्कत हो गया। क्या दिक्कत हुआ? यहाँ से आपके पास एएस पाथ लिस्ट में एक एएस पाथ आ रहा है, यहाँ से नहीं आ रहा है, कोई भी एएस पाथ नहीं है। आर थ्री से जो आपके पास अपडेट आ रहे हैं ना आर वन के जरिए, उससे एएस पाथ लिस्ट में कोई भी एएस पाथ नंबर नहीं है, लेकिन यहाँ से एक आ रहा है। क्यों? क्योंकि ये आपका ई बीजीपी नेबर था। ई बीजीपी नेबर जब आपको कोई एएस मतलब कोई इंफॉर्मेशन देता है ना, तो उसमें क्या करता है, एएस पाथ जो अपना खुद का ऑटोनॉमस सिस्टम नंबर है एएस पाथ लिस्ट में उसे अटैच करके भेजता है। लेकिन आईबीजीपी नेबर तो इसने खुद ने इसने खुद जनरेट किया था, तो उसके अंदर तो ये अटैच नहीं कराएगा। तो उस केस में आपका एएस पाथ लिस्ट जो होता है वो पांच नंबर का होता है, और हम अभी बात कर रहे हैं कौन सा वाला, आठ नंबर का। तो पांच नंबर वाले क्राइटेरिया के हिसाब से एएस पाथ लिस्ट में आपका जहां से आपका lowest number of AS path के साथ आ रहा है वो आपका प्रीफर हो गया।
अभी हम क्या करेंगे, अभी मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से जो अपडेट मेरे को रिसीव हो रहे हैं ना इस नेटवर्क के लिए, उसके लिए मैं क्या करता हूँ एएस पाथ के साथ एक एएस पाथ नंबर में एएस नंबर एक अटैच करा देता हूँ। तो मैं अभी राउटर के पास जाऊंगा, राउटर टू के पास, फिर क्या करूंगा, प्रीफिक्स लिस्ट में इस नेटवर्क को ऑलरेडी मैंने मैच करके रखा है, तो मैं और एक राउट मैप बनाऊंगा। ये थोड़ा आपको ना डिफिकल्टी लग रहा होगा, लेकिन बार बार करने के बाद ये थोड़ा हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे रूल्स मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ एक ही डिवाइस के ऊपर। तो राउट मैप में कुछ दूसरा नाम ले लेता हूँ, आर वन के तरफ से जो मेरे पास आ रहा है आर वन इन में लिख रहा हूँ, उसके लिए परमिट स्टेटमेंट ले रहा हूँ टेन के साथ, मैच कर रहा हूँ IP address prefix list same 75 में मैच करा रहा हूँ, क्योंकि इसके अंदर हमें बस 75 नेटवर्क के लिए करना है, इसके अंदर ऑलरेडी मैंने मैच करके रखा है। सेट एएस पाथ में कर लूंगा। इसमें हम क्या करेंगे, एक एएस नंबर प्रिपेंड कर लेंगे। कौन सा वाला एएस नंबर हम प्रिपेंड करेंगे, लास्ट एएस यहाँ पे हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि लास्ट एएस अगर करेंगे तो आर थ्री के तरफ से जो अपडेट आ रहा है आर वन के जरिए उसमें कोई ऑटोनोमस सिस्टम नंबर है नहीं है, तो ये काम नहीं करेगा। तो मैं काम करता हूँ, मैं एक ऑटोनोमस सिस्टम नंबर हंड्रेड अटैच करा देता हूँ, या फिर हम क्या करेंगे थाउजेंड अटैच करा देंगे, ठीक है। तो मैं फिर क्या करूंगा, राउटर बीजीपी के अंदर चला जाऊंगा और अच्छा राउट मैप और सेम नाम हम दे देंगे, और एक परमिट वाला स्टेटमेंट हमें चलाना पड़ेगा, अगर नहीं चलाएंगे तो बाकी प्रीफिक्स का एडवर्टाइजमेंट हमारा बंद हो जाएगा। तो परमिट ट्वेंटी में चला लूंगा। उसके बाद राउटर बीजीपी थाउजेंड के अंदर हम जाएंगे, नेबर one dot one dot one dot one, इसके लिए हम राउट मैप लगाएंगे। कौन सा नाम का, जो राउट मैप यहाँ पे हमने बनाया उसी को इन डायरेक्शन में मैं लगाऊंगा। क्यों इन डायरेक्शन में, कि आर वन जब मेरे को एडवर्टाइज करे, जो एडवर्टाइजमेंट आएगा उसके ऊपर ये राउट मैप आपका रिफ्लेक्ट होके आए। एक बार हम इसे सॉफ्ट रीसेट करा देते हैं, हो गया दो सौ I P B G P. अब देखते हैं क्या दिक्कत हुआ। अभी भी अगर अच्छा ये अटैच होके नहीं आया क्या, एक सेकेंड, अच्छा शायद हो सकता है कि अगर कोई एएस का इंफॉर्मेशन नहीं है ना उसके साथ ये क्या कर रहा है, प्रिपेंड ही नहीं कर रहा है, ठीक है। तो हम और एक भी काम करा सकते हैं, हाँ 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 राउट मैप 75 परमिट वाला स्टेटमेंट 10 में था, मैच आई, अच्छा राउट मैप हमने शायद कौन सा वाला लगाया था उसके लिए।
अच्छा यहाँ पे भी सेवेंटी फाइव था ना, ठीक है। सेवेंटी फाइव परमिट टेन वाला स्टेटमेंट में हम कुछ चेंज करेंगे। Match IP address prefix list हमने सेवेंटी फाइव ले लिया। सेट एस पाथ, ये प्रीपेंड का इंफॉर्मेशन दे रहा है ना, और कुछ नहीं। हम बस ऐड कर सकते हैं, रिसीव मतलब रिमूव नहीं कर सकते। ठीक है, ये आपका आईबीजीपी नेबर नहीं दे रहा है इसलिए, मतलब दे रहा है तो इसलिए आपको दिक्कत हो रहा है। ईबीजीपी नेबर होता तो कोई दिक्कत नहीं होता शायद, इसलिए वो दिक्कत करा रहा है क्योंकि आपके पास कोई एस नंबर वहाँ पे अटैच नहीं है। ठीक है, ये कल हम देख लेंगे इसका प्रैक्टिकल। इसको हम आ, मतलब एस सेट वगैरह कमांड चला के दूसरे अगर इन्फॉर्मेशन कराएंगे ना तो ये हो जाएगा। ठीक है, कोई कंफ्यूजन इसको छोड़ के कोई कंफ्यूजन वगैरह हो तो आप बता दो।
ठीक है सर।
इसमें बस रूल्स आप याद रख लो, ये प्रैक्टिकल हम कल देख लेंगे क्योंकि ये इसके पास कोई ऑटोनॉमस सिस्टम नंबर है नहीं ना, इसलिए कोई प्रिपेंड नहीं कर रहा है।
नहीं सर,
ठीक है,
ठीक है ठीक है।
तो नेक्स्ट क्लास इसको हम देख लेंगे। यहाँ तक आपका पूरा समझ में आ गया ना? मैं बहुत धीरे धीरे चल रहा हूँ, इसको बहुत स्पीड भी चला सकता हूँ, मैं धीरे इसलिए जा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए,
Yes sir, yes sir, हर एक स्टेप क्लियर।
क्योंकि बीजीपी। ठीक है, आप प्रैक्टिकल चालू किए हैं क्या इसका?
नहीं सर, अभी।